Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे india ने israel के अगेंस्ट में जो लेटर बनाया था UN में जो कंट्रीज है उनमें से 104 कंट्रीज मिलके उसमें साइन करने में अपने तरफ से बहुत ही पोलाइटली इनकार कर दिया। india का कहना है कि भाई हम लोग ये लेटर में साइन नहीं करेंगे। ऑन the other side अगर देखा जाए UN के जो 104 कंट्रीज है, टोटल 193 कंट्रीज है UN के अंदर, उसमें 104 कंट्रीज ने मिलके israel के अगेंस्ट में ये लेटर बना था। और ये लेटर घूमते फिरते जब india के पास आया, india ने बोला कि भैया सॉरी, हम लोग ये लेटर साइन नहीं कर सकते, हम लोग israel के अगेंस्ट में नहीं है। अब एग्जैक्टली किस्सा क्या है, अगर ये पूरा जानना है तो हम लोग को थोड़ा सा पास्ट में जाना पड़ेगा। अगर आप इस चैनल में पुराने हैं तो आपको याद ही होगा मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना था जिसमें मैंने कहा था कि UN के जो जनरल सेक्रेटरी है एंटोनियो गुतरेस, उसको israel ने अपने तरफ से बैन कर दिया। सिर्फ बैन ही नहीं किया, israel के तरफ से पब्लिकली बोला गया है कि अगर आप israel के आसपास कभी भटकते हो या फिर israel में आते हो तो हम लोग आपको पकड़ के जेल में डाल देंगे। दुनिया में israel पहला ऐसा कंट्री है जो UN के अगेंस्ट में इस तरह से कोई स्टेप लिया है या फिर UN के जो सेक्रेटरी है उनको बैन किया है। तो नो डाउट UN के अगेंस्ट में अगर देखा जाए तो बहुत कंट्री का बहुत कुछ बोलना है। आज के डेट में अगर देखा जाए IndianGovernment का भी जो व्यू है UN को लेके, जयशंकर साहब ऑलरेडी अपने तरफ से ये बोल दिया है। और देखा जाए तो UN पहले जैसा एक्टिव नहीं रहा और UN जो है अभी कंप्लीटली अगर देखा जाए तो वो लोग न्यूट्रली काम नहीं करते। फॉर एग्जांपल अगर हम लोग israel को ले लें तो ये सब सुनने के बाद आप पूछ ही सकते हो कि भैया ऐसा क्या कर दिया UN ने जो आप लोग ऐसा बोल रहे हो या फिर israel इस तरह से स्टेप लिया है। तो थोड़ा सा पास्ट में जाना पड़ेगा ये देखने के लिए। हम लोगों को पता था कि कुछ दिन पहले israel के ऊपर जो अटैक हुआ था, मतलब ईरान ने जो israel के ऊपर मोर देन 180 बैलिस्टिक मिसाइल डाला था, इस टॉपिक में भी वीडियो मैंने बनाया था, अगर आप चाहे तो चैनल में जाके देख सकते हैं। तो जब ये अटैक हुआ था उसके बाद UN के तरफ से एक स्टेटमेंट आया, जिस स्टेटमेंट में UN ने कभी ये कहा ही नहीं कि israel के साथ ये जो हो रहा है ये गलत हो रहा है। On the other side UN के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस की तरफ से ये बोला नहीं गया कि भाई ईरान ने जो किया है ये काफ़ी गलत है या फिर ईरान का निंदा नहीं किया, जिसको देखते हुए israel काफ़ी गुस्सा हो गया। आगे israel बोला कि जब भी israel के ऊपर कुछ होता है at that point of time UN जो है कुछ अपना वॉइस रेज नहीं करता, इसके अगेंस्ट में नहीं बोलता है। जो कोई भी कंट्री अगर israel के अगेंस्ट में जाता है या फिर israel को अटैक कर जाता है, at that point of time UN कभी भी israel के होकर स्टैंड नहीं लेता या फिर ऐसा कोई ट्वीट भी हम लोग को देखने को नहीं मिलता। आगे जाके israel ने अपने तरफ से क्लीन एंड क्लियर बोल दिया कि भाई आप जो हो UN के सेक्रेटरी, आप हम लोग के कंट्री में कम्प्लीटली बैंड हो, गलती से भी आप israel में मत आओ, आओगे तो आपको पकड़ के हम लोग जेल में डाल देंगे।
तो ये जो स्टेटमेंट israel ने दिया दुनिया में हर किसी कंट्री को एकदम मतलब पूरा हर किसी कंट्री का जो व्यू था यूएन के तरफ ये पूरा चेंज हो गया कि भाई ऐसा भी हो सकता है कि भाई यूएन के अगेंस्ट में कोई कंट्री जाके इस तरह से कोई बैन लगा सकता है। तो जो भी हो डिपेंड करते हैं कंट्री के ऊपर। अब ये जो एंटोनियो गुतरेस जो यूएन के सेक्रेटरी जनरल है, ये भी थोड़ा सा पावरफुल पर्सन है, तो इसको बहुत ही ख़राब लगा कि भाई ऐसे कैसे हो गया, हम लोग ऐसे कैसे कर सकते हैं, मैं यूएन के सेक्रेटरी हूँ, यूएन के चीफ हूँ, ये सब तो होना नहीं चाहिए था। तो अगर देखा जाए प्रेजेंटली यूएन में 193 कंट्रीज है, तो out of this 193 countries already 104 country मिलके एक लेटर साइन किया है, जिसमें उन लोगों ने कहा है कि हम लोग के जो चीफ है या फिर हम लोग के जो सेक्रेटरी जनरल है उसको israel ने बहुत ही ख़राब तरह से अपमान किया है, ऐसा करना नहीं चाहिए था, ये गलत हो रहा है। तो ये जो स्टेटमेंट है इस स्टेटमेंट के अगेंस्ट में कम्प्लीटली खड़ा है, या फिर ये जो israel ने किया है इसके अगेंस्ट में ये सारा 104 कंट्रीज खड़ा है। और यही लेटर घूमते फिरते हुए जब india के पास आया IndianGovernment का साइन के लिए, at that point of time IndianGovernment बहुत ही पोलाइटली बोल दिया कि भैया हम लोग इसमें साइन नहीं करेंगे, अब नेक्स्ट जो साइन करेगा आप उसको दे दीजिए, हम लोग इसमें कोई israel के अगेंस्ट में साइन करने वाले नहीं हैं। तो नो डाउट ये सब सुनने के बाद यूएन का जो एग्जैक्ट आज के डेट में इंप्रेशन है दुनिया में, ये हम लोग को पता चल जाता है। ऑन द अदर साइड बहुत कोई है, जैसे कि हमारे ऑपोजिशन जो लीडर है, india में कुछ भी होता है तो ऑपोजिशन हमेशा सपोर्ट कर देता है, तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट में कोई स्टेप लिया है उसके अगेंस्ट में तो ऑपोजिशन को खड़ा होना ही है। ऑपोजिशन के जो लीडर्स है वो लोग अपने तरफ से इसको सपोर्ट करने लगे। ऑपोजिशन के लीडर शशि थरूर और पी चिदम्बरम ने कहा कि गवर्नमेंट जो ये स्टेप लिया है ये काफ़ी गलत है, ऐसा होना नहीं चाहिए था, india को साइन करना चाहिए था। जब 104 कंट्रीज मिलकर साइन कर रहे हैं तो ऑब्वियसली कोई रीज़न है आगे जाके india को यूएन के साथ रह के ये जो साइन है यूएन israel के अगेंस्ट में इसको करना चाहिए था। तो आपको क्या लगता है एग्जैक्टली india को साइन करना चाहिए था, india ने ये गलती किया है, या फिर india ने जो किया है वो सही किया है, india ने अपने तरफ से अपना जो स्टैंड है वो क्लीन एंड क्लियर बता दिया कि भाई हम लोग israel के अगेंस्ट में नहीं जाएंगे। तो ये जानने के लिए हम लोग को थोड़ा सा और पास्ट में जाना पड़ेगा। हम लोग का सोचे यूएन जो है वो हमेशा न्यूट्रली काम करता है, दुनिया में कोई भी कंट्री ले लीजिए, चाहे वो कंट्री गरीब है चाहे वो कंट्री अमीर है, यूएन हमेशा अपना जो स्टैंड है हर कंट्री के लिए इक्वल रखता है। मगर प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें कुछ इंसिडेंट ऐसा भी हुआ जो हम लोग को देखने को मिला जिसमें हम लोग को लगता है कि भाई यूएन जो है ये अपना जो मतलब न्यूट्रलिटी है या फिर अपना जो हर कंट्री के लिए जो व्यू है ये इक्वल नहीं है। जैसे मैंने आपको कहा जब israel के ऊपर ईरान ने मोर देन 180 बैलिस्टिक मिसाइल बरसाया, at that point of time एक बार भी यूएन आगे आके बोला नहीं कि ईरान जो है ये गलत किया है और ईरान को ये करना नहीं चाहिए था, या फिर israel के लिए कभी भी यूएन ने स्टैंड ले लिया। इसके अलावा भी अगर हम लोग लास्ट ईयर जाए तो सेवेंथ अक्टूबर को जब israel के ऊपर अटैक हुआ था, जब जो सिटीजन्स थे उन लोगों का डेथ हुआ था israel के, at that point of time एक बार भी यूएन ने इसको, ये जो अटैक था इसको टेररिस्ट अटैक घोषित ही नहीं किया।
क्योंकि यूएन अब कम्प्लीटली अपना जो व्यू है वो क्लियर कर दिया है at that point of time कि भाई ये जो हुआ है ये प्रॉब्लम है, ये तो सबको पता है, मगर ये कोई टेररिस्ट अटैक नहीं है। अचानक से एक कंट्री के ऊपर अटैक होगा जिसमें मोर देन 1200 जो सिटीजन है उन लोगों का डेथ हो जाएगा at that point of time, आपका क्या उम्मीद है? कोई भी एक संगठन जैसे यूएन जैसे जो संगठन है उन लोगों को इसके लिए स्टैंड लेना चाहिए कि भाई ये जो हुआ है गलत है। At that point of time UN ने स्टैंड नहीं लिया। प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें यूएन जो है अपना जो व्यू है रिसेंटली ये थोड़ा सा चेंज किया है अबाउट israel और ईरान के जो वार हो रहा है उसको लेके। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग पास्ट में देखें यूएन के जो सेक्रेटरी जनरल है मतलब एंटोनियो गुतरेस, उनका जितना भी ट्वीट आता है या फिर जो भी उन वो भाषणबाजी करता है at that point of time, कभी भी हम लोग को ये देखने को नहीं मिलता है कि वो ऑनेस्टली अपना जो ओपिनियन है वो दे रहा है या फिर वो एक ऐसा ओपिनियन दे रहा है जो अगर israel के साथ कुछ गलत हो रहा है at that point of time वो israel के साथ खड़े हैं। नो डाउट वो हर टाइम में हम लोग अगर देखें तो डिफरेंट कंट्रीज के साथ में खड़े होते हैं, सिर्फ israel एक ऐसा कंट्री है जिसके साथ में हम लोग इनको देखने को नहीं मिलता है, या फिर israel में कभी अगर अटैक होता है at that point of time वो आगे आके इसका निंदा नहीं करते। तो नो डाउट इसको लेके israel काफ़ी गुस्सा था। israel ने अपनी तरफ से स्टेप लिया, यूएन के जो सेक्रेटरी जनरल है उसको अपने कंट्री में कम्प्लीटली बैन कर दिया, जो कि दुनिया में पहली बार हुआ। हर कोई कंट्री देखता रहा कि भाई israel क्या कर रहा है। सिर्फ यही नहीं, उनको क्लीन एंड क्लियर पब्लिकली बोल दिया कि भाई आप हो सकते हो कि यूएन के सेक्रेटरी जनरल, मगर अगर आप कभी भी israel में दिखाई देते हो at that point of time हम लोग आपको जेल के अंदर डाल देंगे, क्योंकि उनके आप जो कर रहे हो ये बहुत ही गलत है। तो नो डाउट ये जो सारा किस्सा था अगर हम लोग पास्ट में चेक करें, यूएन का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो हम लोग चेक करें तो ऑब्वियसली ये सारा जो एक्टिविटी है इसमें कभी भी आपको न्यूट्रलिटी नहीं दिखाई देगा। ये इसमें कभी ऐसा नहीं लगेगा आपको कि यूएन हर कंट्री के लिए इक्वली सोचता है या फिर सब कुछ इक्वली करता है। तो इसके वजह से ही israel ने अपना ये स्टेप लिया और ये स्टेप के अगेंस्ट में एंटोनियो गुतरेस को दिखाना था कि भाई यूएन कितना पावरफुल है, हम लोग कितना पावरफुल है। इसीलिए यूएन के जो मेंबर्स हैं उनमें से 104 कंट्री मिलके ऐसा एक लेटर लाया और वो लोग उम्मीद कर रहे थे कि भाई india साइन करेगा। india क्यों साइन करेगा? आज के डेट में अगर हम लोग का अपोजिशन को देख ले तो वो लोग बोला कि हाँ india को साइन करना चाहिए था, मगर लॉजिक क्या है? आज के डेट में अगर हम लोग देखें israel जो है, israel के साथ india का रिलेशन बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, नो डाउट। israel india का एक लॉन्ग टर्म पार्टनर है, जब भी ज़रूरत पड़ा israel india को हेल्प किया, यूएस ने नहीं किया मगर israel ने किया। कैसे किया ये मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें india के साथ israel का जो एमुनेशन है या फिर जो मिलिट्री इक्विपमेंट्स है उसका बहुत अच्छी तरह से ट्रेड होता है। कभी भी ज़रूरत पड़ा, जैसे मैंने आपको कहा कि israel ने हमेशा india के लिए स्टैंड लिया है। अगर हम लोग कारगिल में देखें at that point of time जब पाकिस्तान के सोल्जर्स हमारे माउंटेन्स के ऊपर चढ़ के बैठे थे और हमारे सोल्जर्स को पकड़ पकड़ के मतलब देख के एकदम पूरा यहाँ गोली मारा था, at that point of time Indian government ने बोला कि भाई हम लोग को ये इन लोग का जो कोऑर्डिनेट्स है वो हेल्प कर दो यूएस से। यूएस के पास उस टाइम में बहुत ही अच्छा टेक्नोलॉजी था, मगर यूएस ने कभी भी अपने तरफ से ये कोऑर्डिनेट शेयर नहीं किया कि आगे जाके india इस वार में आगे जा पाए। यूएस चाहता नहीं था कि भाई india इस वार में जीते, ऑन द अदर साइड जब ये सेम अप्रोच india israel को किया, israel ने बोला कि हाँ हम लोग आपको हेल्प करेंगे। सारा जो टेररिस्ट का जो कोऑर्डिनेट्स था, मतलब टेररिस्ट कहाँ कहाँ लोकेटेड है, सब कुछ israel ने अपने तरफ से शेयर किया। इंडियन आर्मी ने उस तरह से अपना जो एक्शन है वो प्लान किया, फिर जाके वो इंडियन आर्मी कारगिल वॉर जीता। और आज के डेट में हमारे ऑपोजिशन चाहता है जो हम लोगों को कंट्री को कारगिल वॉर जीतने में हेल्प किया था उसके अगेंस्ट में खड़ा करना। ये क्या पॉलिटिक्स है भाई? आपके कंट्री में अगर वो लोग आ जाते थे, पाकिस्तान से जो टेररिस्ट आते थे वो लोग आपका देश का एक पार्ट कब्जा लेते थे, तो अब आप खुश हो जाते थे। जो लोग आपका देश का जो इंटीग्रिटी है, आपका देश को जो वार है उसमें जीतने में हेल्प किया, आप चाहते हो कि उसके अगेंस्ट में जाए? क्या सोच है? इंडियन गवर्नमेंट ने ये कम्प्लीटली क्लीन एंड क्लियर बोल दिया। ऑन द अदर साइड इस सब अगर हम लोग छोड़ भी देते, इसके अलावा भी अगर हम लोग देखें यूएन का जो लास्ट कुछ डिसीजन था, जैसे मैंने आपको डिस्कस किया, एक भी डिसीजन हम लोगों को नहीं लगता है कि भाई ये न्यूट्रल है। यूएन ने भी अपने तरफ से ईरान को सपोर्ट कर रहा है, israel के अगेंस्ट में कर रहा है। कोई भी स्टेटमेंट आता है उसमें हम लोग कभी भी नहीं देखते कि ये जो स्टेटमेंट है या फिर ये जो ट्वीट है at that point of time ये israel को सपोर्ट करता है या फिर israel के साथ अगर कुछ गलत होता है at that point of time UN अपने तरफ से स्टैंड लिया है। ये सब सुनने के बाद आप बोल ही सकते हो कि भैया ऐसा थोड़ी है, india तो तब एकदम बायस्ड हो गया है, israel के लिए ही खड़ा है, india तो हमेशा न्यूट्रल रहता है, ये कैसा हो गया india का पोजीशन? india बायस्ड नहीं हुआ। आज के डेट में हम लोग को पता है कि israel और लेबनान में बहुत सालों से प्रॉब्लम चल रहा है, दोनों कंट्री के बीच में झपट होता है, बहुत सारा अटैक होता है। इसके वजह से यूएन ने अपने तरफ से लेबनान और israel का जो बॉर्डर है उसमें ब्लू आर्मी को रिक्रूट किया था। अब यूएन के पास खुद का तो आर्मी नहीं है, ऑब्वियसली आर्मी कौन है, ये आर्मी है डिफरेंट कंट्रीज के। डिफरेंट कंट्रीज के जो आर्मीज है उन लोगों को लेके आगे जाके यूएन ने ये दोनों कंट्री के बीच में कुछ आर्मी को डिप्लॉयड किया था। At that point of time उन लोगों का काम था कि भाई दोनों कंट्री को अलग रखना, दोनों कंट्री को सेफ साइड में रखना। जिसमें अगर देखा जाए india के भी राउंड अबाउट 600 जो मिलिट्रीज है वो लोग भी वहाँ है अभी भी। तो प्रेजेंटली क्या हुआ, प्रेजेंटली जब israel अटैक कर रहा था, israel ने अपने तरफ से पहले ही बोल दिया कि भाई आप लोग जो आर्मी हो आप लोग यहाँ से भाग जाओ, हम लोग लेबनान को अटैक करने वाले हैं, अगर आप बीच में आते हो तो हो सकता है कि कैजुअलिटी हो। नॉट ओनली दैट, एक इंडियन आर्मी वहाँ था जो अचानक से उनको कुछ घायल हो गया था, आगे जाके उसको india वापस लाना पड़ा। ये news भी कुछ दिन पहले आया था। At that point of time india ने अपने तरफ से क्लीन एंड क्लियर स्टैंड लिया israel के अगेंस्ट में। india बोल दिया कि भाई अगर ऐसा कुछ होता है ये गलत है, ये सब करना नहीं चाहिए। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए जब israel कुछ ठीक कर रहा है, israel के जो सेवेंथ अक्टूबर को जो अटैक हुआ था israel के ऊपर, आगे जाकर कोई भी कंट्री इसको छोड़ने वाला नहीं है, वो अभी भी असली अपनी तरफ से इसका जवाब देगा। आज के डेट में israel भी वो कर रहा है, israel के पास पावर है, israel के पास टेक्नोलॉजी है, israel उसको यूज़ कर रहा है। और नो डाउट अगर देखा जाए यही सेम चीज़ को यूज़ करते हैं दुनिया में, जैसे हम लोग geopolitics में देख रहे हैं कि डिफरेंट कंट्रीज डिफरेंटली मूव कर रहे हैं, नो डाउट india में भी अगर देखा जाए इस मूवमेंट को लेकर भी पॉलिटिक्स किया जा रहा है। मगर पॉलिटिक्स कर रहे हो ये बहुत ही अच्छी बात है, आप लोग तो पॉलिटिशियन हो इसलिए आप लोग पॉलिटिक्स कर रहे हो, मगर एक बार सोच लीजिए आपके कंट्री को जो आपके नीड में हेल्प किया था, आपके साथ स्टैंड लिया था, उसके अगेंस्ट में जब आप, जब आप बोल रहे हो तो नहीं लगता कि इसमें कुछ शक हो जाता है कि भाई आप कैसे हो, आप अपनी कंट्री के लिए नहीं सोच रहे हो।
तो जो भी है कंप्लीटली डिपेंड करता है पॉलिटिशियन के ऊपर। आपका एग्जैक्टली क्या व्यू है, india ने ये जो लेटर साइन किया है नहीं है, क्या ये सही किया है या फिर गलत किया है? अगर सही किया है तो उसके पीछे भी आपका क्या रीज़न है, अगर गलत किया है अगर तो उसके पीछे भी एग्जैक्टली क्या रीज़न है, कमेंट कीजिए। कमेंट नहीं करेंगे तो आपका जो व्यू है ये क्लियर नहीं होगा, मुझे पता नहीं चलेगा कि आपका क्या सोच है, आप हमारे देश को लेकर क्या सोचते हो, आपको क्या लगता है कि हमारे देश के कौन कौन सा कंट्री है जो हम लोग के देश का सच्चे दोस्त है और हम लोग को उन लोगों के साथ रहना चाहिए नहीं जब उन लोग को ज़रूरत है। तो जो भी हो आपका कमेंट जो है ये मैटर करता है। मैं उम्मीद करूंगा इस बार आप ज़रूर कमेंट करेंगे और होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरे YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P L को जाकर subscribe कीजिए। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस आपको वहाँ मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो सोच है, आपको क्या देखना अच्छा लगता है उन तक पहुंचता है। ऑन द अदर साइड हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो भी चलता रहता है। इसके अलावा भी आप जब भी चैनल को subscribe कर रहे हैं मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा बेल आइकन में क्लिक कर दीजिए। वीडियोस डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।